मध्य प्रदेश शासन के पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक कल्याण, घुमक्कड़, अर्ध घुमक्कड़, विमुक्त जनजातीय राज्य मंत्री राम खेलावन पटेल गत दिवस संभागीय मुख्यालय शहडोल पहुँचे, जहाँ उनके सामाजिक संगठन कुर्मी क्षत्रिय पटेल समाज संभागीय इकाई शहडोल द्वारा भव्य स्वागत समारोह का आयोजन किया गया। दिनांक 14 दिसंबर को प्रातः 10 बजे से नगर भ्रमण रैली का आयोजन करते हुए स्वर्गीय छोटेलाल पटेल स्मारक भवन में सभा का आयोजन किया गया, जहां समाज के प्रदेश अध्यक्ष एवं मंत्री राम खेलावन पटेल द्वारा स्वतंत्रता संग्राम सेनानी व पूर्व विधायक स्वर्गीय छोटेलाल पटेल की प्रतिमा पर पुष्प अर्पण एवं जस्टिस स्वर्गीय सरस्वती प्रसाद पटेल को नमन कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया, जहां कुर्मी समाज के पदाधिकारीगण संयुक्त रूप से मंचासीन रहे। स्वागत सभा के दौरान कुर्मी समाज के उपस्थित अतिथियों एवं प्रबुद्ध जनों द्वारा अपने विचार व्यक्त किए गए, जिसका मुख्य उद्देश्य समाज में व्याप्त सामाजिक कुरीतियां, कुप्रथा, वाद, अशिक्षा को समाप्त करना रहा है। कुर्मी क्षत्रिय समाज के प्रदेश अध्यक्ष एवं मध्य प्रदेश शासन के मंत्री श्री पटेल ने अपने वक्तव्य में कहा कि मुझे मध्य प्रदेश शासन में मंत्री के रूप में पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक कल्याण प्राप्त है, जिसके तहत अनेक प्रकार की योजनाएं संचालित है। पिछड़ा वर्ग के लोगों को आर्थिक मदद के माध्यम से रोजगार के अवसर खोले जा सकते हैं। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कर संवैधानिक दर्जा देने का काम किया है और जल्द ही 27% की मिलने वाली आरक्षण मध्य प्रदेश में लागू हो जाएगी। शिक्षा हेतु बेटियों के लिए भी तमाम योजनाएं इस प्रकोष्ठ में है, जिसका लाभ सभी प्राप्त कर सकते हैं। मंत्री श्री पटेल ने कहा कि हमारे समाज में महान पुरोधाओं का जन्म हुआ है। छत्रपति शिवाजी महाराज ने मुगलों से लोहा लेकर राष्ट्रहित में काम किया। छत्रपति शाहू जी महाराज ने पिछड़ों दलितों के हक के लिए सर्वप्रथम आरक्षण को लागू करने का काम किया और हमारे देश के महान नेता लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने खंड खंड में बटी हुई राज्यों को बिना खून बहाए एकत्रित कर अखंड भारत का निर्माण किया। हमारे समाज में कई महापुरुषों का जन्म हुआ, जिन्होंने प्रदेश देश के विकास के लिए महान कार्य किए हैं। सामाजिक विकास के लिए संगठित रहना अति आवश्यक है। कार्यक्रम के समापन पर कुर्मी क्षत्रिय समाज के संभागीय अध्यक्ष द्वारा मंत्री राम खेलावन पटेल को सम्मान पत्र सौंपकर अभिवादन किया गया। अनूपपुर जिले से भूपेंद्र पटेल की रिपोर्ट।